पश्चमी राजस्थान उद्योग हस्तशिल्क उत्सव दो हजार चौबीस दिनांग चौबीस जन्वरी से चार फर्वरी तक स्थान रावण का चबूत्रा जोधपूर प्रवेश निहशुल्क आप सभी शहरवासी सादर आमंत्रित हैं नोडल एजन्सी लगु उद्योग भारती जोधपूर प्रांध नमस्कार आप देख रहे हैं दिल्ली गलो नियूस और मैं हूँ आपके साथ मानविठाकुर शुर्वात करते हैं आज की खास खबरों से कानपुर में केसको के समविदा कर्मियों का बड़ा खेल सामने आया है जहां केसको के समविदा कर्मियों ने मीटर रीसिलिंग के नाम पर एक युवक से हजारों रुपे की खगी की हैं संजे पुरम आजाद नगर निवासी प्रेम कुमार निशाद ने बताया कि उनका मीटर खराब हो गया था जिसके चलते उन्होंने गंगा बाईराज केस को आफिस में शिकायत की आरोप है कि केसको के समविदा कर्मियों ने उनसे मीटर रीसिलिंग के नाम पर 5,000 रुपे एक लिए और उनको 118 रुपे की रसीद थमा दी प्रेम ने बताया कि उन्होंने जब 118 रुपे की रसीद देखी तो उनको ठगी का पता चला फिलहाल पीडित ने नवाब गंच केसको कार्याले में लिखित शिकायत की है उधर मीडिया ने जब केसको के आलाधिकारियों से इस मामले पर बात करने की कोशिश की तो अधिकारियों ने पला ज़ाड लिया वहीं पूरे मामले पर केस को समविदा मजदूर संग के महामंत्री शंभू सिंग ने कहा कि जाच कर कर्मचारियों पर उचित कारवाई की जाएगी देखिए सुजीत कुमार की खास रिपोर्ट पर मुझे लिए गया मुझे 118 रुपर की रसीद दी गई किसी कंप्लेंड करी आपने जिए आपको असवासल मिला है करते हैं आपका काम हो जाएगा थोड़ा समय दिजिए कि इतने दिन परियर का मामला आई है 17 सब्सक्राइब करते हैं आपका मीटर बनाया जाएगा और फिर उसके बाद कि आपका नया मीटर चेंज होगा जिसके बज़र से पांच हार रुपर लिए गया पांच हार की लिए आपको नहीं क्यों 118 रुपर की लिए आपको जब ग सब्सक्राइब करें अब जानकारी होगी आपके द्वारा में जानकारी मिलिए इस पर पता करके उसका सज्ञान और जो भी पीडित है उसकी मदद करी जाएगी करमचारी हो उस पर देखके उसका हल करा जाएगा बीच का रास्ता को लिखार के उसका समझोता या जो भी बात होगी जिसकी गलती है उसको सज्ञा दिलाए जाएगी